तर्क को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। तर्क को इंग्लिश में आप Argument या logic कह सकते हैं। A R G U M E N T argument या L O G I C logic. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसका तर्क मजबूत और ठोस था, तो आप कह सकते हैं his argument was strong and convincing. His argument was strong and convincing. या अगर आप ये कहना चाहें कि तर्क का प्रयोग करते हुए उसने कुछ ही समय में पहेली हल कर दी, तो आप कह सकते हैं using logic he solved the puzzle in no time. Using logic he solved the puzzle in no time. या अगर आप ये कहना चाहें कि निर्णय लेते समय तर्क का प्रयोग करना महत्वपूर्ण है, तो आप कह सकते हैं it's important to apply logic when making decisions. It's important to apply logic when making decisions.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।